आप और हमको भी हरी की कृपा प्राप्त करनी है तो बिना श्रीजी के कृपा के वह कृपा प्राप्त नहीं हो सकती है विरिन्दावन के जो रसिक महानुभाव है, वह कहते हैं कि जीवन में कितनी भी कड़वाहट हो, जीवन में कितना भी बाधाए हो, लेकिन जैसे कोई कड़वी दवाई हो आपसे, पी नहीं जा रही तो क्या करना चाहे? या तो उस दवाई के साथ कुछ मीठा खा लो या दवाई खाने के बाद थोड़ी सी मिश्री खा लो, शक्कर खा लो तो क्या होगा? बोले जो करवाहट थी, वहां मिश्री खाते धीरे धीरे अब उस करवाहट को मिटा देंगे. वैसे जीवन में कितने भी आपद आपत्ती, विपत्ती बाधाएं हो, पर एक बार अभ्यास से राधा नाम की मिश्री अपनी व्याद से बोलो तो सारी विपत्ती, सारी करवाहट राधा नाम दूर कर देगा. इतनी शक्ती हैं एक श्री राधा नाम राधा नाम को कोई सामन्य न समझे राधा पूर्ण शक्ती, कृष्ण पूर्ण शक्तिमान दोई वस्तु भेद नहीं शास्त्रिय प्रमान श्री चैतन्य चरितामृत कह रही है कि इन दोनों में कोई भेद हैं ही नहीं सदा सरवदा राधा और कृष्ण एक दूसरे के ही पूरक है चारों वेद बखान करे और संत मुनी तिन के मन माही यमुना यम्दूत तन मारत है और भव आरच श्री राधिका रानी भवसागर में तारने का घर किसी में सामर्थ न तो वह एक मात्र हमारी श्री राधा रानी में और एक बात और सुन लीजिए अभी थोड़ी देर पहले मैंने बात कही थी न कि आप उनकी शरण में जाओ तो पिछला सारा हिसाब मिटा देते हैं कि चलो कोई बात नहीं पीछे जो गलती करें कृष्ण कहोगे तो पिछला पूरा हिसाब मिटाएंगे पर राधा अगर जिस दिन कह दिया श्री राधा नाम का उच्चारन किया तो हिसाब मिटाना छोड़ू पूरा रजिस्टर फाड कर फैंक देते हैं अगला पिछला सब ठाकुर जी कहते तेरे पिछले अगले सब पाप माफ। क्यों? क्योंकि तुने मेरी प्रिया श्री राधा का नाम लिया है। श्री राधा नाम का उच्चारन किया और केवल रजिस्टर नहीं फार देते। उल्टा क्या सोचते हैं कि आप इससे मैं क्या दे दूँ? पाप पुन्य तो खतम कर दिये लेखा जोखा। अब इससे क्या दू? क्या दू? इसे इसने श्री राधा नाम लिया है। इसे धन दौलत दू? बोले अरे नहीं नहीं ये तो कोई कीमत नहीं है। मेरी नजरों में सबसे कीमती चीज दे देता हूँ। क्या दे देता हूँ? बोले ठाकुर जी अपने आपको उस भक्त को दे देते हैं। हम से ज्यादा कीमती क्या होगा? और बना तो जो राधा नाम लिया उसको अपने आपको ही दे दिया। जा आज से हम तेरे। तू जै जाने वाली हमारी बरसाने वाली श्री राधारानी। तो ठाकुर जी फिर भी फिर भी थोड़ी बहुत कंजूसी करते हैं क्रिपा करने मन पर। राधारानी तो क्रिपा की भंदार है। राधारानी का एक नाम है बरसाने वारी। अब बरसाने वारी कीजे तो बरसाने वार कोई बिहार का हो तो बिहारी, हरियारा का हो तो हरियान भी, बंगाल का हो तो बंगाली तो बरसाने का. बरसाने वारी बोली नहींने. इसलिए नाम नहीं बरसाने वाली तो फिर क्यों? बोले, ठाकुरजी कृपा बूंड बूंड बरसाते हैं. पर राधारानी तो कृपा की बारिश कर देती है इसलिए कृपा बरसाने वाली की जो कृपा बरसाती उनकी हर कदम कदम पर ही सम्हालती है कोई गुण अवगुण नहीं देखती एक सबसे बड़ा श्रीजी के चरणों का सानिध्य प्राप्त करने का लाब यही है गुण अवगुण नहीं देखती क्यों नहीं देखती अरे साधर्न जगत में भी तो आपने देखा होगा साधर्न जगत में कोई बालक उपर से नीचे तक गंदा मैले कप्रे पहना हो तो पडोसी क्या कहेंगी अरे दूर दूर कैसे गंदे कप्रे पहन कर आए हैं भाई बहन भी कह देंगे अरे नाले पहले पर जो मा होती है वह जैसे देखती है खूब गंदा है उपर से नीचे तक मैला है माती लगी है फिर भी उसको लेकर के अगर आता है स्कूल से दोड़ धूप करके तो उसको अपने गले से लगा लेती है वह नहीं सोचती कपड़ा गंदा है कि नहीं गंदा है वैसे ही मन भी गंदा हो जीवन भी गंदा हो पर एक बार राधारानी को कोई दास्ता स्वीकार कर ले कह दे मैं आपका हूँ तो श्री राधा रानी उसके सब महलों को भूल के उसको अपने गले से लगा लेती है अपने हृदय से लगा ले इतना कृपा बरसाते